Name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं अर्धवार्षिक आकलन 2022-23 कक्षा आठवीं विषय हिंदी के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। समय रहेगा तीन घंटे का पेपर होगा, पूर्णांक है अस्सी अंकों का ये पूर्णांक रहेगा। कक्षा आठवीं विषय हिंदी छमाही आकलन। सबसे पहले यहाँ पर है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, सही विकल्प चुनकर लिखिए। प्रश्न पहला, विपत्ति आने पर अकल डैश है, आ गई घुटने पर, मारी गई चली गई, अकल चली गई आ जाएगा इसमें। पचराही स्थित है बेमेतरा में, रायपुर में, कबीरधाम में, राजनांदगांव में। तो इसका आपको उत्तर करना है। यह शब्द जुड़कर शब्द बना है चपातियाँ, गाड़ी, गाड़ी वाला, बलवान। तो या, तो यहाँ पर आपका आ गया या। जिस शब्द का विलोम शब्द होगा, जीत का क्या होगा? खुशी, अधिक, पक्का, हार। तो उत्तर क्या आएगा इसका? हार होगा। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? हार होगा। उसके बाद है कोकिल का अर्थ होता है कोयला, पक्षी, कोयल, किला। तो इसमें कोकिल का अर्थ होता है कोयल। उसके बाद है आवागमन का अर्थ क्या होता है? खाना खाना, जाना जाना, जाना आना, पाना खोना। तो इसमें होगा जाना आना। तो ये उत्तर आपका रहेगा। तो इस तरह से यहाँ पर सही विकल्प का उत्तर बताया गया। उसके बाद नीचे दिए गए पर्यायवाची में अलग को ढूंढकर लिखिए। आँख का नेत्र, अंशु, नयन। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा अलग कौन सा है? अंशु। मानव, नर, मुनि, मनुज। तो इसमें आपको अलग करना है कौन सा होगा। तो यहाँ पर मानव, मुनि, मनुज, नर। तो यहाँ पर आपका अलग हो जाएगा न और नर। उसके बाद है आपका अलग प्रश्न आठवां, मनुष्य खंड खंड में बटा है, इसका अर्थ है, इसका अर्थ क्या है इसको लिखना है। यदि किसान नहीं होते तो क्या होता, ये नौवां प्रश्न है। कड़वे वचन शरीर में तीर के समान क्यों चुभते हैं? तो यहाँ पर मनुष्य खंड खंड में बटा है, इसका क्या अर्थ है? यदि किसान नहीं होते तो क्या होता? कड़वे वचन शरीर में तीर के समान क्यों चुभते हैं? उसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है, हेडमास्टर से मिलने से पूर्व और उसके बाद लेखक के मनोभावों का, का क्या परिवर्तन हुआ, इसके बारे में उत्तर करना है। हेडमास्टर से मिलने से पूर्व उसके बाद में लेखक के मनोभावों में क्या परिवर्तन हुआ। उसके बाद है आपका लघु उत्तरीय प्रश्न, अपने मार्ग का निर्धारण पक्षी कैसे करते हैं, ये बारहवां प्रश्न है। अपने मार्ग का निर्धारण पक्षी किस प्रकार से करते हैं, छः अंकों का प्रश्न है। कुंवर सिंह विश्वनाथ पर नाराज हुए क्यों, इसके बारे में आपको उत्तर करना है। कुंवर सिंह विश्वनाथ पर नाराज हो गए थे, क्यों हुए, उसको लिखना है। उसके बाद है हमारा छत्तीसगढ़ किन किन खनिज संपदाओं से परिपूर्ण है, इनके बारे में आपको उत्तर करना है। तो ये छः अंकों के आपको तीन प्रश्न पूछे गए थे, ये भी आपका छः अंकों का रहेगा, तीन प्रश्न रहेगा। तो यहाँ पर तीन प्रश्न आपके छः अंकों का होगा। अपने मार्ग का निर्धारण पक्षी कैसे करते हैं, कुंवर सिंह विश्वनाथ पर नाराज क्यों हुए, हमारा छत्तीसगढ़ किन किन खनिज संपदाओं से भरा हुआ है। दीर्घ उत्तरी प्रश्न है यहाँ पर, साहस के पैर पाठ से आपने क्या सीखा, इसके बारे में आपको उत्तर करना है। साहस का जो पैर है, कहानी है, उससे आपने क्या सीखा। आज़ादी के एक साथ सौ जन्मों के बराबर कैसे होती है, इसको बताना है। आज़ादी के एक साथ सौ जन्मों के बराबर कैसे होती है, इसके बारे में उत्तर करना है। सत्रहवें प्रश्न पर बरसाती नदियाँ के पानी ला कैसे रोके जा सकत है, विस्तार से लिखो। तो यहाँ पर दीर्घ उत्तरी के तीन प्रश्न, साहस के पैर पाठ से आपने क्या सीखा, आज़ादी के एक सांस सौ जन्मों के बराबर कैसे होती है, बरसाती नदियाँ नरवा के पानी ला कैसे रोके जा सकत है, लिखाओ। तो इस तरह से आपको अस्सी अंकों का पेपर रहने वाला है। तो thanks for watching video, subscribe the channel, thank you so much.